नमस्कार नगोई राजोरिया आपका स्वागत है SKH न्यूज में जिन्पत्फोजबाद में जिला दिकारी चंद्रविजेश सिंग के आदिशा नुसार नगर मजी स्ट्रेट ने राम निला मिदान में बनी आयोध्य के ताले खुलवाए प्रदेश की जिन्पत्फोजबाद में आज सनातन धर्म राम निला मैदान में जिस तरह जिला दिकारी चंद्रविजेश सिंग के आदिशा नुसार नगर मजी स्ट्रेट ने राम निला मैदान में बने योगी राज भगवान, श्री कृष्णी आदव, सेवा समिती एवं आयोध्या को चिटपन समिती के दस्तावेज गरत मिरले से सील किया गया था मगर उच नियायले के आदिशा नुसार, आज जिला दिकारी के आदिशा नुसार नगर मजी स्ट्रेट द्वारा दिये गए नायाप तैसिर्दा द्वारा राम लीला मैदान में पहुँचकर आयोध्या में लगे श्री तालो को खोल दिया गया मही रामलीला महोसर समिती के अध्यक्ष M.L.C. दॉक्तर दिली प्यादव ने मीडिया को चानकारे देते हुए बताया कि जूटे लगाए गए आरोपर बर रामलीला में बने श्री राम आयोध्या के ताले लगवाए गए थे मगर आज उच नियाले के आदेशों को मानते हुए नगर मजिस्ट्रेट कुमार पंकर सिंग ने माननी उच नियाले के आदेशों को मानते हुए ततकाल नायाब तैसीरदार रवी सोनकर को ताले खोलने की दिये आदेश वहीं मेला सच्चेव आर्पी सिंग यादव ने मीडिया को जान करे देते हुए बताया कि जो आरोब किसी अराजक तत्वो द्वारा चिटफन बताकर सील कर दिया गया था, उसी कोवाच उच नयायला ने गंभीता से लेते हुए राम लिला में मने भवनों को सीच किये हुए तालोग को खुलवा दिया जाए। महीं श्री सनातन धर्म, राम लिला मोसफ समेती के अध्यक्ष, मलसी जॉक्टर दिलीप यादव, सच्चिव आर्पी सिंग यादव, उमेश यादव, अभीश्री सनातन धन, राम लिला मोसफ समेती के गड़मान लिलोग मौजूद रहे तो जबास्ति सुरास सिंग की रिपोर्ट, SKS News राम लिला सब के भाव की आध्यादमक पार्ट है, तो सब की जमीन एक साजनक है, तो इसमें हम मानते हैं वो जमीन इसे मुक्त कराने के लिए प्रयास किया है। लेकिन तकलीफ ये होती है कि प्रसाशन सब भे व्यप्ति की बात नहीं सुनता है, वो उन्हीं व्यप्तियों की बात को महत्तों देता है जो लखंगे, लूटे, रेव, दलाल काईप की होते हैं। इस रामलीला प्रकरन में कोई ऐसा ढगला नहीं था कि बिल्लिंग को सीज़ किया जाए। लेकिन हनुमान ट्रस्ट और भाजबा के कुछ कार्ज करता चिराजकारी के पीछे पड़े और जो जमीन 1875 से रामलीला के अधीन हैं, जमीन दान डाताओं ने आज तक कभी क्लेम नहीं किया है कि जमीन अमारी खाली कराई जाए। उन मुसल्मानों ने आज तक जमीन नहीं मागी है। जमीन आदेश पारित होने के बाद डिप्टी रश्टार चिर्वन सुझाइडी आगरा को जिलादगारी फोजावार ने नगर मस्टेट फोजावार ने आयुक्त आगरा मंडल आगरा ने ठिट्टियां लिखी कि संसा का पंजी का नर्स किया जा कि जमीन इनके नाम नहीं ह हमारी संसा का पंजी का नर्स कर दिया उसके उपरान सुझी मस्टेट ने कुछ उन्हीं व्यक्तियों की सिकायद के आधार पर इस बिल्लिंग को सील किया था हमने जब फूंचा तो उनने बताया कि आपके खिलाब 6-7 व्यक्तियों ने सिकायद किये हैं कि आप वहां से कीमत होके हमें माननी उच्छ नियालया की सरन ले नी पड़ी उच्छ नियालया में हमने जिलाजगारी कमिशनर सिद्रीम इस्टेट और नगर आयुक्त और हनुआन ट्रस्ट इनको सब को पाईजी बनाते हुए अपील दाहिर की थी अपील की सुनवाई होने के बाद माननी उच रहीन मानते हुए ये कह दिया के ने रधिकी तोकरी में डाल डिया जा और इन्हें कमजार दिया जाए उस आधेश की चाया प्रती हमने नगर मजुए को अपना प्रासणा पर समयलग करते हुए कल दूफेर बारे साड़े बारे ये दिया था नगर मश्टेट नहें कुएक कि आपके सामने खुलवाया जाएगा तो तैसिलार बिजी होने के कार नहीं आपाए उन्हों नहीं नाइब तैसिलार सौनकर साब को हमारियां भेजा और उन्होंने कमेटी की उपस्ते दीमें सीलों को तोड़ते हुए खोला जो आपकी चित्फंड बताया आता से विजी वो उसके के खिलाब किस तरह की कार वेजी जाएगी तो चित्फंड सुसाइटी के खिलाब हमने मंडे को जागे उन्हें भी आज़ेश की प्रतिव महिया करा दी जाए गी उसके बाद वो अपना जो आज़ेश था संस्ता संत्री करने का वह बापीश लेंगे और हमारी कवेटि को मानेता दे देंगे इन से अब हाई वो ने 6 सब्ता में देंड़ माह में कांचल एपी डेवर मागए है उसका हम जबाव दो सब्ता के बाद देंगे उसके बाद ने हीरव दस्ता लिज़िस साल जबतर चलेंगे इस नहीं ह